गुड इवनिंग गुड मॉर्निंग जो भी जिससे मैं भी इसको देख रहे हूँ ठीक है तो सबसे पहले ये हमारा सताए 28 हमारा जो सेट है उसको लेकर के हाजिर हैं सेटों का कारवा हम लोग हमें से आगे बढ़ाते रहेंगे तो चलिए ये सारे जो प्रस्न है वह सब स्कूल लेवल के ही है और जिसने स्कूल लेवल की पढ़ाई अच्छी की है उसका सब कंप्टिशन आराम से निकलेगा चलिए हम लोग इस सेट को चुरू करते हैं विटामिन डी के सिर्जन में किस तत्तु का उलेखनी ये योगदान है तो देखिए विटामिन डी के पहले मैं सब का उत्तर बता देता हूं इसके बाद मैं लिख भी दूंगा विटामिन डी के सिर्जन में किस तत्तु का उलेखनी ये ये योगदान है तो वह है कैलसी फे उपरधानमंत्री का पोस्ट है उसमें जैसा सरदार वल्लभ भाई पटेल थे यह सब क्याबनिट मंत्री के हिस्से हुआ करते थे आगे हम लोग देखें कि चोल वंस के किस राजा ने सरपर्थम भू सरवेक्षन कराया तो यह कराया था राज राज पर्थम ने क्योंकि उस सम आत्मा गांधी ने आगे हम लोग देखें केंद्रिय मिर्दा तथा पदार्थ अनुसंधान केंद्र कहां इस्थित है यह इस्थित है नई दिल्ली में दचनी आरप्स परवर्त माला किस देश में इस्थित है यह इस्थित है न्यूजी लैंड में बेलूर मठ की 286 में आगे देखें कि किर्शी विप्रण के विशे में कौन अधितन जानकाडियां प्रकासित करता है तो यह करता है अर्थ सास्त्र एवं सांखे की विभाग नाइंत नमर कोश्चन देखें सिरिया के राजा इंटियोकस से किसने मदिरा सूखे सूखे अंजीर एवं एक दार्शनिक मांगा था तो यह मांगा था बिंदु सार ने जिसमें क्या है कि मीठी मदिरा और सूखे अंजीर तो दे दिया था लेकिन उन्होंने बोला था कि वहां के कानून के एकोर्डिंग दार्शनिक को नहीं भेजा जा सकता है इसलिए दार् मार्च को तो चलिए लिख देते हैं इसको एक बर देख लिजे चाहिए ते स्क्रीन सॉट ले लिजे इसका लिखिए सब कुछ है ना लिखने का कोई तोर नहीं है विटामिंग डी के स्रिजन में किस तत्व का उलेखनी यह योगदान है तो यह योगदान है कैल्सी फेरॉल का किसका है कैल्सी फेरॉल का किसका है कैल्सी फेरॉल अगला देखिए, मंत्री मंडल में कैसे मंत्री होते हैं, तो मंत्री मंडल में जो होते हैं, वो सिर्फ कैबिनिट मंत्री होते हैं, सिर्फ कैबिनिट मंत्री, सिर्फ कैबिनिट मंत्री होते हैं, कैसे मंत्री होते हैं, सिर्फ कैबिनिट मंत्री, ठीक है, आगला देखिए, चो पर्थम ने राज राज पर्थम किसने करवाय था राज राज पर्थम ने अगला देखते हैं किसने 1932 इस्टी में अकिल भारती हर्जन संग की अस्थापना की थी तो यह किया था किसने किया था यह किया था महात्मा गांधी ने किस ने किया था महात्मा गांधी ने आगे देखिए केंद्रिय मिर्दा तथा पदार्थ अनसंधान केंद्र कहां इस्थित है यह इस्थित है नई दिल्ली में कहां इस्थित है नई दिल्ली में यह सब प्रशनिष्टरा के खूब आते हैं एक्जाम में दिली पूलिस हो बिहार बीपीएसी हो दरोगा हो खूब आएंगे दचनी आल्प्स परवतमाला किस देश में इस्थीत है देखिए यह आल्प्स परवतमाला कहा है दचनी आल्प्स यह है न्यूजी लेंड में कहां पढ़ाये न्यूजी लेंड यह कहां है न्यूजी लेंड में है ठीक है आगे देखते हैं बेलूर मट की अस्थापना विवेका नेंदर ने किस वर्स की तो बेलूर मट की अस्थापना उन्होंने की थी अगला प्रस्ण है कौन अधितन जानकरिया प्रकासित करता है कौन करता है अधितन जानकरिया प्रकासित तो यह करता है कि अभी मैंने बताया था लेकिन अभी मेरे दिमाग से उतर रहा है यह कर रहता है अर्थ सास्तर एवं सांख्य की विभाग अर्थ सास्त्र एवं सांख्य की विभाग कौन करता है अर्थ सास्त्र हैं सांख्य की विभाग ठीक है अगला प्रसंद देखे सिर्या के रजा एंटियोकस से किसने मदिरा सुखे अंजीर एवं एक दार्शनिक मांगा था यह मांगा था बिंदु सार ने किसने मांगा था बिंदु सार दो चीज के आपूर्टी की थी लेकिन दार्शनिके आपूर्टी नहीं की थी उसने राष्टिय सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है राष्टिय सुरक्षा दिवस है वो मनाया जाता है चार मार्च को चाहित इसको लिख लेजिए चलिए तो चाहित इसको प। लेजिए लिखना ज्यादा बेहतर है। तो मैं अगले स्रिक्शन में हम लोग बात करेंगे। जबकि चीनी मिट़्ी के प्याले में चाई पीना आसान है क्यों ? तो देखिए, इसमें क्या होता है, कि धातू उस्मा का सुचालक है, तो उस्मा आराम से ट्रांसफर हो जाती है, तो इस्टील के कॉप में, अगर कोई लोग चाय पिएगे, तो उनको मुह पकड़ने का ज्यादा डर रहेगा, उस्मा फैल जाती है, उसमें सुचालक है, लेकि करता है प्रधानमंत्री, कार्बोरेंडम के निदमान में किसका प्रयोग किया जाता है, तो ये प्रयोग किया जाता है, सिलिका का, सिलिकन यानि एसाई का, बिंदुसार किस संपरदाय का अनुयाई था, तो बिंदुसार जो था न, वो आजीवक संपरदाय का अनुयाई थ अंतराष्य perhaps जाता है यह मनाए जाते हैं आठ्भ मार्च को अगला देखिए भी मान चरह के बैटने की जगह को क्या कहा घाता है विस्त ने चाएर चीनी का सबसे बड़ा बहुकता देश कौन सा है अब बताईए तो सिंपल है भारत है भारत सब ज़्यादा चीनी का यूज करते हैं चीनी एक नुकसान दाय चीज है चीनी का यूज कम से कम करना चाहिए चीनी और नमक का भी बिन्दुसार के मरित्यू के समय असो कहां का उपड़ा जा था तो बिन्दुसार का जिसमय डेथ हुआ वो उजयन का उपड़ा जा था उजयन में भी उसने एक वैपाडी की बच्ची से साधी की थी लड़की से विस्व काला मोतिया बिन दिवस कब बनाए जाता है तो ये मनाए जाता है 13 मार्ज को ठीक है अब इसको लिख देते हैं लिखें शुरू करते हैं लिखना तो पहला देखते हैं कि धातू के प्याले में चाय पीना कठीने जबकि मिट्टी के प्याले में चाय पीना आसान है क् कि धातू उस्मा का सुचालक है धातू उस्मा का सुचालक है ठेक है आगे देखिए मंत्री परिशत की बैठक की अधेक्षता कौन करता है तो यह करता है प्रधान मंत्री कौन करता है प्रधान मंत्री अगला प्रसंद देखिए कार्बोरेंडेम की निर्मान में किसका प्रयोग किया जाता है सिलिक़ान यानि SI का इस्तिमाल होता है बिंदुसार किस संप्रदाई का अनोयाई था तब बिंदुसार जो था आजीवक संप्रदाई का था अब यह संप्रदाई देखता नहीं है कोई आजीवक मिलता है क्या आजीवक संप्रदाय किस धर्म से संबंदित है ठीक है किस धर्म से संबंदित है ये बताईए कॉमेंट बॉक्स में बताईएगा आराम से ठीक है आजीवक संप्रदाय का था आगे देखें अंतरास्तिय महिला दिवसका मनाय जाता है ये मनाय जात प्रवात परवंटहां प्रविक्जा को मैं आगे देखिये विमांचला के बैठने की जगव के कहा जाता है क्या को कॉक्पिट यह कहा जाता है कॉक्पिट ठीक है आगे देखिए कि विश्व में चीनी का सबसे बड़ा उभगता देश कौन सा है तो यह भारत है ठीक है यह दुखद है कि भारत इतनी चीनी का इस्तेमाल करता है जो सेहत के लिए नुकसान दायक है बिंदुसार की मिर्टू के समें सो कहा का उपड़ा जा था यह ठाख पर अभी-अभी बताया है मैंने उज्जैन का हुपरा जा धा कहा का था उज्जैन का ठीक है आगे दतेखिए वेसू काला मैंने जल्दी जल्दी डिसकस कर दिया, चाहे तो इसको रोक के लिख लिजिए, चाहे तो इसको हटा दिजिए, जो करना है, तो इसको कड़िए आराम से, कोई इसमें समस्या की बात नहीं है, उमीद है सब लोगों ने लिख लिया होगा, हटाएं इसको, ठीक है, तो कैसा लगा सेशन, बताइएगा कॉमेंट बॉक्स में, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर लिजेगा, और वीडियो को लाइक कर लिजेगा ताकि ये ज़्यादा लोगों तक पहुंचे, क्या है न कि आखों में प्रॉबलम बहुत बढ़ जाती है, गड़मी के टाइम में, धूल धुकर में निकलता हूँ मैं, ग्रामी नेरिये में क्लास लेता हूँ, आफलाइन क्लासेज, तो बहुत सारा समय व्यस्तता का बीटता है, फिर आतरी में आके यहाँ पर फिर आप लोगों के साथ रिकॉर्ड करता हूँ इस क्लासेज को, और कई बार सुख में भी अर्लिन दा मॉर्निंग लिता हूँ क्लासेज को, तो काफी ज्यादा हेक्टिक हो जाता है, फिर वो लाइ मेरी उम्दा क्लासेज और वो क्लासेज क्या, बिलकुल मुफ्त लाने की मेरी कोशिस हमेशा से रहेगी, कि कुछ भी है उसको पेड ना चलाएं, खास करके यहाँ जो है ना उसको यह मेरी इच्छा है, तो चलिए हम लोग देखते हैं कि आगे अपना कारवा किस तरह से अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद, तब तक के लिए धर्निवाद,